ओम गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः, तस्मै श्री गुरवे नमः। दोनों हाथ सामने लाएँगे, मुट्ठी को बंद करेंगे, खोलेंगे, बंद करेंगे, खोलेंगे इस प्रकार से, और अंगूठा अंदर रहेगा आपका। कम से कम 10 बार इस क्रिया को दोहराएँगे। फिर इसके बाद क्लॉकवाइज मुट्ठी को घुमाएँगे 10 टाइम और इसके बाद में एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँगे 10 टाइम। ये बहुत अच्छा है हमारा सूक्ष्म व्यायाम। और अप डाउन करेंगे, इसे भी हम कम से कम 10 से 15 बार इस क्रिया को दोहराते हैं। दोनों हाथों को आगे पीछे करेंगे, पीछे देखेंगे हाथ टच हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। सामने हाथों को करके साइड में जाएँगे, कटी चक्रासन करेंगे। ये हमारी कमर के लिए बहुत अच्छा है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है। इस क्रिया को हम 10 से 15 बार दोहराएँगे। फिर दोनों हाथों को कमर में रख करके इस प्रकार से हम करेंगे। ये भी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने के लिए उत्तम क्रिया माना जाता है। इसके बाद हम दोनों हाथों को इस प्रकार से रख लेंगे। पैर के दूसरे तरफ के जो पिछला निचला वाला भाग है उसे हम देखने की कोशिश करते हैं और श्वास को नाक से छोड़ते रहते हैं। ये हमको ध्यान देना पड़ेगा कि श्वास हम कब ले रहे हैं, कब छोड़ रहे हैं। घुटनों की यदि बात करें तो घुटनों के लिए ये बहुत अच्छा एक्सरसाइज है। वन टू थ्री फोर ऐसे आप अप डाउन अप डाउन करेंगे। ताड़ासन पेट के लिए, चेस्ट के लिए, हाथों के लिए, लंबाई बढ़ाने के लिए, जिनको लंबाई बढ़ाना है उनको भी ताड़ासन जरूर करना चाहिए। पैरों में बैलेंस रहता है, पैरों का कंपन समाप्त होता है। ताड़ासन हमारी कब्ज जैसी समस्याएँ भी नहीं होने देता है। बढ़ते हुए पेट के लिए भी बहुत अच्छा है ताड़ासन। इसके बाद हम करेंगे तिर्यक ताड़ासन। थोड़ा सा पैर में गैप रखेंगे ताकि बैलेंस बना रहे और फिर हम दोनों तरफ की ओर करते हैं। जितना आप झुक सकते हैं झुकने की कोशिश करें। हाथों को इंटरलॉक रखेंगे क्योंकि इंटरलॉक जब हाथ रहते हैं तो खिंचाव अधिक होता है। आप देखेंगे जब इंटरलॉक करेंगे खिंचाव अधिक रहेगा। दोनों पैरों में तीन फीट का गैप, इंटरलॉक, और फिर हम गतिमय तरीके से करते हैं। यह एक्सरसाइज कमर के आसपास जमी हुई चर्बी, कमर की फ्लेक्सिबिलिटी, पैरों का संतुलित बना, संतुलित बनाता है और इसके बाद में पैर बिल्कुल सीधे होने चाहिए, बिल्कुल रख करके उसको करना है, टाइट करके। वृक्षासन पैरों का कंपन एकाग्रता बढ़ाता है, पैरों का कंपन समाप्त करता है और फिर ध्यान के लिए भी बहुत अच्छा है। आप इस प्रकार से खड़े होकर के एक चित्त आंखों को बंद करके ध्यानस्थ हो सकते हैं, उसके लिए भी बहुत अच्छा है ये। वृक्षासन कहते हैं हम इसे। इसके बाद में हम त्रिकोणासन करते हैं। त्रिकोणासन तीन कोने बना लेते हैं, बिल्कुल पैर तीन फीट का गैप, हाथ बिल्कुल टाइट, आसमान की ओर देखने की कोशिश करते हैं और फिर हम बिल्कुल बॉडी को अपनी टाइट रखते हैं। दोनों तरफ की ओर दोहराना है इस क्रिया को। पैर बिल्कुल हमारे टाइट रहने चाहिए, बॉडी को भी हम टाइट रखते हैं। इसके बाद में हम थोड़ा गतिमय तरीके से करेंगे। यह वजन को कम करने के लिए, कमर के पास में जमी हुई चर्बी के लिए और हाथों के नीचे आर्म फैट जिसे हम कहते हैं उसको भी बहुत तेजी से कम करता है। पैरों में मजबूती, पैरों को वज्र के समान कठोर बनाता है और पैरों में कंपन नहीं होने देता है। इंटरलॉक करके आगे की ओर भी हम झुकने की कोशिश करेंगे। हिप्स के लिए, हिप्स के पास जॉइंट जो है हमारे, कमर और थाई, इसके लिए बहुत अच्छा है। आगे की झुकने की कोशिश करेंगे, दोनों पैरों को हम पकड़ लेते हैं इस प्रकार से। हमारा प्रयास रहेगा कि बॉडी बिल्कुल टाइट और श्वास को नाक से छोड़ना है, नाक से ही लेना है। हिप्स के लिए, थाई के लिए यह एक्सरसाइज बहुत ज़बरदस्त माना जाता है। दो से ढाई फीट का गैप रखते हैं, दोनों हाथों को इस प्रकार से रखते हैं। दूसरा इसका प्रकार ये है कि हम उसको हाथ को छोड़ भी सकते हैं बार-बार और जा भी सकते हैं। ये बहुत अच्छा है हमारे हिप्स के लिए और थाई फैट के लिए। बहुत से लोगों का थाई टच रहता है, चलने में दिक्कत होती है, तो उनको ये ज़रूर करना चाहिए। और जो कमर में ज़्यादा फैट है, कमर लटकी है, उनको यह एक्सरसाइज ज़रूर करना चाहिए। यह एक्सरसाइज हमारे बढ़ती हुई कमर का फैट और कमर के ऊपर आर्म है या चेस्ट के पास भी बहुत ज़्यादा लटक जाती चर्बी, उनके लिए भी यह ज़रूर करें।
इसके बाद है नटराज आसन। भगवान शिव का नाम है नटराज। नृत्तावसाने नटराज राजो ननाद ढक्काम नवपंचबारम उद्धर्तु कामा शनकादि सिद्धा एतद्विमर्शे शिवसूत्र जालम। तो ये नटराज आसन है पैरों का कंपन, छाती के लिए, हाथों के लिए और हमारी कमर के लिए बहुत अच्छा माना जाता है नटराज आसन। दोनों पैरों ऐसे करें, ये हिप्स के लिए और थाई के लिए बहुत अच्छा है। इसके बाद हम करते हैं मलासन। मलासन यह आसन ऐसा है जो महिलाओं को जरूर करना चाहिए। महिलाओं के लिए यह रामबाण माना जाता है। अनेकों रोगों को समाप्त करता है। इसके बाद हम करेंगे पादहस्त और हस्त उत्तानासन। पेट की चर्बी, पैरों की फ्लेक्सिबिलिटी, पैरों के जो बैक साइड में जो मांस बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है। आपने बहुत से लोगों का कमेंट्स ऐसा आए कि हमारे थाई के पास जो फैट हो, हो जाता है, बहुत से ज़्यादा चर्बी जम जाती है, उसके लिए क्या करें? तो श्वास को नाक से छोड़ करके नीचे की ओर जाते हैं हम, तो पीछे साइड में खिंचाव होता है, और जब श्वास को लेके जाते हैं तो पेट में हमारे खिंचाव होता है। इस प्रकार से करना चाहिए। अगला आसन है हमारा, दोनों पैरों में गैप होगा, श्वास को छोड़ेंगे, नीचे जाएंगे, पैरों को मोड़ना नहीं है, ये आप विशेष ध्यान दें। पैरों को यदि मोड़ देंगे तो ठीक नहीं है। इसमें भी पैरों के जो निचले वाले भाग है उसमें हमारा खिंचाव पैदा होता है। इसके बाद हम करेंगे पर्वत आसन। जैसा आपने देखा, पर्वत आसन और भुजंग आसन, यदि इन दोनों आसनों को एक साथ किया जाए तो वेट लॉस बहुत तेजी से कम होता है, पूरी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है शरीर की, बॉडी की, और साथ ही हाथों में मजबूताई देता है। इसलिए आप प्रतिदिन कम से कम 100 स्टेप जरूर करें इसको। और हनुमान दंड, हनुमान दंड भी बहुत अच्छा है शरीर के लिए, हमारे शरीर को वज्र के समान कठोर बनाता है, मजबूत बनाता है और अनेक रोगों से हमें दूर करता है, रोगों से छुटकारा दिलाता है हनुमान दंड। बजरंग बली के समान शरीर कठोर बनता है, वज्र के समान।
इसके बाद है उष्ट्रासन। उष्ट्र आसन हमारी कमर के लिए, छाती के लिए, हाथों के लिए, पेट के लिए और गर्दन के पास जो मांस लटक जाता है उसके लिए भी बहुत अच्छा है। थायराइड के लिए भी उष्ट्रासन बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इसको कम से कम हम सात से दस स्टेप दोहराते हैं। जैसे हम गए हैं उसी तरह से वापस भी आना है, जैसा आप देख रहे हैं। जो नहीं टच कर पाएँगे पैर को वो धीरे धीरे कोशिश करेंगे। विश्राम के लिए आप शशांक आसन में आ जाइए, बाल आसन में आ जाइए, थोड़ी देर रिलैक्स करेंगे, क्योंकि बैक साइड में हमने उष्ट्रासन किया है तो आगे की ओर हम जा करके उसे हम रिलैक्स दे देते हैं शशांक आसन में। इसके बाद में थोड़ा सा एक्सरसाइज करते हैं जो हमारे पेट को बहुत तेजी के साथ कम करता है। तीन आसन है, तीनों आसनों को एक साथ में करते हैं। पर्वतासन, पर्वतासन के बाद ऊर्ध्व एक पदासन, इसके बाद में आंजनेय आसन। ये तीनों आसन ऐसे हैं जो फैट को बहुत तेजी के साथ कम करते हैं और साथ ही फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाते भी हैं। चेस्ट के लिए, पेट के लिए, कमर के लिए बहुत अच्छे हैं। सूर्य नमस्कार के हम कम से कम पाँच से दस स्टेप कर लेते हैं। और भी यदि आप ज़्यादा करना चाहें, दस से बीस, पचास, सौ, जितनी आपकी कैपेसिटी हो उतना करें। सूर्य नमस्कार हमारे पूरे शरीर को मूव अप करता है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, सैकड़ों रोगों से लड़ने की क्षमता सूर्य नमस्कार में है। सूर्य नमस्कार हमें ओजस्वी, तेजस्वी और बलवान बनाता है। सूर्य के समान शरीर कांतिवान बनता है, चमकने लगता है और चेहरे में भी ग्लो आता है। सूर्य नमस्कार के बारह मंत्र हैं और सूर्य नमस्कार के बारह स्टेप भी हैं, प्रकार भी हैं। इसलिए आप प्रतिदिन सूर्य नमस्कार का अभ्यास जरूर करें। इसके बाद में हम थोड़ा बैठ जाते हैं, रिलैक्स कर लेते हैं। कपालभाति प्राणायाम करते हैं। पेट से कपालभाति प्राणायाम करते हैं श्वास को नाक के द्वारा बाहर छोड़ना है हमको, नासिका छिद्र से पेट को अंदर दबाना है और नासिका छिद्र से बाहर फेंकना है। अगला हमारा प्राणायाम है अनुलोम विलोम प्राणायाम। यह प्राणायाम बाईं नासिका से हम प्रारंभ करते हैं। श्वास लेते हैं, दाहिने से छोड़ देते हैं, फिर दाहिने से लेते हैं, बाएं से छोड़ देते हैं, फिर बाएं से लेते हैं, दाहिने नाक से छोड़ देते हैं। यह प्राणायाम चेस्ट के द्वारा, छाती के द्वारा करते हैं। अगला है हमारा भ्रामरी प्राणायाम। भंवरे के समान गुंजायमान करना, ऐसे दोनों हाथों को रगड़ेंगे, ये ऊर्जा, ये शक्ति हम फेस को देंगे और ओमकार का जाप करेंगे। ओम। इसके बाद में हम ध्यान की ओर आगे बढ़ेंगे। दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा बना करके रख लेंगे और बिल्कुल दोनों आईब्रो के बीच में ध्यान रखते हैं, लगाते हैं और फिर हम बिल्कुल एकाग्र हो जाते हैं। हमारी श्वास सामान्य रहेगी और बिल्कुल हम एकाग्र चित्त बैठे रहेंगे। गुरु मंत्र का जाप कर लेंगे, गायत्री मंत्र का जाप कर लेंगे। गायत्री मंत्र जपने के बाद हम महामृत्युंजय भी जप सकते हैं और फिर हम ध्यान की ओर आकर्षित हो जाएंगे, समाधि में चले जाएंगे। अब हम नेत्रों को खोलने के बाद रबिंग नील्स पोज करेंगे, फेस योगा करेंगे। ऊपर मुंह खोलेंगे, बंद करेंगे, मुंह खोलेंगे, बंद करेंगे और सामने आकर के गालों को बंद करना है, खोलना है, गालों को बंद करना है, खोलना है। ये फेस योगा है, फेस के लिए बहुत ज़बरदस्त है। रबिंग नील्स पोज बालों के लिए अच्छा माना जाता है। और इसके बाद में हम इसको करने के बाद गर्दन के नीचे की ओर मालिश करेंगे। ये थायराइड पॉइंट हमारा रहता है। डबल चिन जिसको हो जाते हैं उसके लिए बहुत अच्छा है। थोड़ा ऑयल लेकर के करेंगे तो और भी अच्छा माना जाता है। प्रतिदिन ऐसे ही करें और हमसे जुड़े रहें। हरिओम तत्सत।